हे गाईज बैस नुमा ग्रूप एजूकेशनल टिप्स में आप लोग का स्वारत है आज हम आपके साथ एक नया टॉपिक डिसकर्स करेंगे जैसे आप इसकीन पर देख रहे होंगे कि गड़ाल ट्राइफल के बारे में वहाँ पूरा चर्चा करेंगे इसके इत्यास के बारे है कि चैनल को सस्क्राइब लाइक सहर जरूर करें ताकि सहर जरूर करें ताकि क्योंकि जब जब भी हम इस परकार की वीडियो अपलोड करेंगे तो आपके पास तुरंत नौटिफिकेशन में पहुंच जाएगा तो आप उस वीडियो का भी लाब ले सकते हैं और जो भी व वो कमेंड बॉक्स में जाई हिंद जरूर लिखें और अब सभी को पता है कि आर्मी की भरती आने वाली है जल्दी ही आएगी और इस परकार की बातें चलती रहेगी पहले हम अपने टॉपिक के साथ टॉपिक गड़वल राफल है सबसे पहले हम बात करते हैं कि गड़वल साथ टलिएहिन पेलिस तक तो इसमें क्या हुआ कि अफगानों और अंगरajesों के बीच यह दुवाद घहमा साथ ने के बाद आंगर जलों की हार हो गी और उस समय हमारे जो अंग्रेजी सहने का नेतरत व कर रहे थे वो FThe gdy आर्हार थी हर के बाद अंग्रेजों को बहूत प उत्राखंड का एक लाल जो बलभाद रिशिंग नेगी वो गोर्खार रेजिमेंट के पांचवी बटर लाइन में बढ़ती होगी और जब युद की रणनेती चल ली थी तो जो हमारे बलभाद रिशिंग नेगी थे इन्होंने अफैसावर से कहा कि मैं क्या करता हूं कि जास प्रकार की सारी चीजें पता करके आऊंगा ताकि हमें जो आगामी युद होगा उसमें हमें हार का सामना नहीं करना पड़ा पड़ेगा तो कुछ समाई परसाद ऐसी हुआ जब दुत्या आंगला अफगान युद चला अठारसो अठोतर से अठारसोसी में तो इसमें भी घमा सान्युद चला और जो हमारी बलभदर सिंग नहीं थे इन्होंने अपनी सूच भूच और बीड़ता से अफगानी सेना को प्राजित करा और और भी सेना होंगी तो इसमें क्या हुआ कि जो एफगान था इसने पूरा स्रे बलभदर सिंग नहीं को दिया गया इस जीत का तो जब बलभदर सिंग नेगी ने अपनी सूच भूच और बीड़ता का पर्चा दिया तो सभी खुश हुई क्योंकि अंग्रेजी सेना को समभाए जीत का सामना करना पड़ा तो इसका पूरा सरे हमारे बलभदर सिंग नेगी को दिया एफ एस रॉबर्ड ने तो कुछ समय बाद हमारे जो बलभदर सिंग नेगी है इन्हों एफ एस रॉबर्ड से मिले और कहा कि सर हमारी भी एक अलग सी रेजिमेंट बनाई है गड़वार रेजिमेंट बनाई है तो कुछ समय बाद इन्होंने हमारे जो वो समय वाइस राइ थे लौल डफरिन से बात की इस हर ऐसे से बात है क्योंकि एक आदमी एक ब्यक्ति बलबदर सिंग लेगी जैसा बीरता युद्ध का पूरा ही दिर्शा बदल दे तो एक कौम बलबदर सिंग जैसा आदमी पैदा कर सकता है तो क्यों न हम इसकी एक अलग सी बठलर बना दे क्योंकि भुशे में कभी भी इस तरह की कोई घटना होती है तो हमें ज्यादा परिशाने का सामना नहीं करना पड़ा तो अंग्रेज तो आपको सब को पता ही थे यह सब अंग्रेज तो बहुत चालाग थे यह उन्हें सोचा तो कुछ समय बाद जो हमारी लॉड अफरिंद थे उसने इस परस्ता को पास कर दिया क्योंकि बलबदर सिंग्नेगी ने भी लॉड अफरिंद से का खतासर इस तरह के समझे तो उन्हें पास करते है क्योंकि अग्रेज पहले ही सही हो थे तो जो विश्वय युद जो सेकिन अफगान युद हो था उसमें जो बलबदर सिंग्नेगी ने जो बीरता दिखाई थी उसके लिए उने कुछ आवार्ड से समानित किया गया बलबदर सिंग्नेगी को पर्थम आवार्ड और अवार्ड से समानित किया गया और इस आवार्ड को प्राप्त करने वाले पहले ब्यक्ति थे इससे पहले किसी को यह आवार्ड नहीं दिया गया था और दूसरा बलबदर सिंग्नेगी को लाट सुवधार की उपादी भी से नवाजा गया यह उपादी जो एफास रोवर्ड थे उसके नीचे काम करना था इतनी बड़ी पद्द भी उन्हें अंग्रेजों द्वारा दी गई और थोड़ा हम बलबदर सिंग्नेगी के जीवाल पर चाहिए पर थोड़ा फोकस करते हैं बलबदर सिंग्नेगी इनका जन्म 1821 में पॉड़ी जिल्ली के हेडा खोली नामकिस्तान में हुआ था और यह क्या होई बहुत ही छोटी उमर में यह गउर्खर रेजमेंट की पांचवी बटर लाइन में बढ़ती होगी सतरा साल में होगी थी बढ़ती और इसके बाद कुछ समय बाद कड़ा रेफल की इस्तापना होगी और इसका पूरा सरी बल्भाथ उसींणुनी की होगी जाता है और कुछ समय बाद गड़ा रेफल की इस्तापना होई इसकी पहली इस्तापना पांच मई 188 में गड़ाल की पहली बटर लाइन आलोमोरा में इस्तापित की गई 1887 में पहली बटलन की स्थापना अलमोड़ा में हुई और यह कुछ ही समय चार या पांस मेने के लिए यह अलमोड़ा में रही कुछ समय बाद इसे क्या क्या गया कालों का डांडा लेंचे डॉंड इस्तांतरत की गई पहले लेंचे डॉंड का नाम कालों का डांडा था आपको पता है कि जहां हम जंगल राइब का जहां हम रहते वह क्या करते गाई फेंचे के साथा थे और जो लेंचे डॉंड नाम रखा गया उस समय का ततका लिन बाइस रहे था उसके नाम पर लेंचे डॉंड रखा गया कालों का डांडा का और एक गडवाल राइफल को नहीं पदवी और 1901 में गडवाल राइफल की दूसरी वर्टर लाइन इस्ताफित हुई और कुछ समय बाद पर्थम विश्वजिद हुआ तो आपको पता है 1814 से 1818 तक पर्थम विश्वजिद चला और इसमें हमारी गडवाल का एक और बीरता पुरुष दर्मान सिंग नेगी इन्होंने अपनी बीरता का परचा दिखाते हुए इन्हें पर्थम विक्टोर्या करोस उत्राखन से समानेत किया गया कुछी समाई परचात हमारी दूसरी जाबाद सिफाई गडवाल सिंग नेगी इन्होंने भी अपनी बीरता का परचा दिखाते हुए खुद ही सहीत होगी और इन्हें भी गुक्टोर्या करोस से समानेत किया गया और इसी बीरता को देखते हुई गडवाल रैफल को 1922 में रोयल्स की उपादी से नवाज गया फिर गडवाल रैफल को रोयल गडवाल रैफल कहने लगे और इसी बीरता को देखते हुई गडवाल रैफल पर 19 नौंबर 1923 में एक युद इसमारक लैजड़न में बनाया गया और जो बीक्टोर्या करोस है इसे सबसे पहले 1856 में प्रागाम किया गया यह उसमाई बिर्टिस में सेन्या का सरवोच समान था बीक्टोर्या करोस से समानित होने वाले भाहत के पर्थम व्यक्ति खुद दत्खा थी और हमारे गडवान रैफल से बीक्टोर्या करोस समान सबर पर्थम दर्वान सी नेगी को दिया गया दर्वान सी नेगी को जहा समान 1914 में दिया गया थोड़ा इसकी जिवन परचाई पर थोड़ डालते हैं तो उनीस चार मार्च 1883 में गिराम कफर तीर चमोली में दरवान सिंह का जन्म हुआ और 24 जून 1950 में इनकी मुर्ट्य होगी और यह 29 बटा लाइन में यह कारे रत थे स्वरी 49 बटा लाइन में यह कारे रत थे दूसरा हमारा गबर सिंह नेगी इन्हें भी 1915 में विक्टर क्रोश से समानित किया गया गबर सिंह नेगी को थोड़े इनके जन्म के बारे में डालते हैं तो इनका जन्म 21 अप्रेल 1985 में गिराम चमबा में इनका जन्म हुआ और मिर्तियों 10 मार्च 1915 में इनकी मिर्तियों हुई और मरणों परांत ही इन्हें गया विक्टर क्रोश समान दिया गया और सबसे बरी उपलब्दी है कि इनके नाम पर परतेक वर्ष 21 अप्रेल को सहीत गबर सिंग मिला चमबा टीरी में लगता है और सबसे छोटी उमर में विक्टर क्रोश समान पाने वाली गबर सिंग लेगी बीस वर्ष में इन्हें विक्टर क्रोश समान दिया गया और जब कड़वाल रेफल जब युद में जाता है तो उनका युद गोस है जै बदरी विसाल इस गोस के साथ ही आगे बढ़ते हैं और कुछ समाई पस्चात 1965 में जब भारत और चीन युद हुआ था तो नोरानाग युद 1962 में भारत और चाइना का हुआ तो इसमें उत्राखान का एक और लाल बाबा जस्वन सिंग लेगी इन्हें बाबा से जाना जाता था में उन्हें बहुतर गंटे युद में खुद लड़ते हुए युद की तस पर ही बदल दी थी और खुद भी सहीद हो गई और जस्वन सिंग रावत को मरणों प्रांत महाभी चक्ति से समानित किया गया और इनका जन्म पहुड़ी में हुआ था 19 अगस्थ 1941 में और आज भी बाबा जस्वन सिंग लेगी बरावत को सहर सुगा इनकी बूटों के पोलिस होती है इनकी रेंकिंग होती है इनके फिते चरते हैं इनके पर्मोशन होता है आज भी और गड़वान रेफल के अभी बरतमान में 22 बटरलेंड कारे रत हैं और जो बाइस्वी बटरलेंड जो बनी वो हाली में बनी अभी 6 अप्रेल 2018 साइटी पोडी जिले में कोड़द्वार में होई थी कोड़द्वार में 22 बटरलेंड की स्थापना हुई थी और जो अभी हमारे सेना परमुक हैं मनोज मुकंद जी ये सेना परमुक हैं इससे पहले जो सेना परमुक थे वो हमारे उत्राखन से ही विपिंद सिंग रावत जी थे थे अभी वो चीफ ओ एर मारसल बन गए हैं उनके परमोशन हो गए हैं और तीनो सेना के बारे में हम थोड़ा सा परमूक के बारे में डेटेल मिसल्द बात करते हैं जो अभी हमारे थल सेना परमुक हैं अभी हमने बताई रिया था यह हम हमानोज Mokanth नरवेड जी सेकिन है हमारे जो वाइ सेना के परमुक है वो है Ayya चीप Marshall Rahas Kumar Bhadoro gosta और 9 सैना के जो परमुक है वह एड़ मिनरल करम सिंग जी है इस परकार हमारे करणवाल रेफर और 3 सैना के परमुक के बार मुद्ध डिस्कर्श किया इस पर कार्के टॉफिक और भी हम अप्रोड करते रहते हैं हमारे चैनल से सांच जुड़ी और हमारी आर्मिस रेलिटीव गुरूप बनाया है आप गुरूप में जुड़ी मैं डिस्करप्शन में आपका लिंक दे दूगा हमारी साइड भी है मैं साइड का लिंक भी डिस्क पड़ाई के माद्यम से उन्हें जागुद करना है वो आगे बड़े देश की सिवा करें उत्राखन से संबंदित और इंडियन आर्मिस से संबंदित दोनों टॉपिक हमारे साइड और चैनल पर अपडोट की जाती है आप इनका लाप लें जै हिंद जै भारत जै उत्राख जै मतादी